Hey guys, welcome to Bollywood Tadka. मैं आपके साथ दिव्या पांडे। चलिए नजर डालते हैं आज की टॉप टेन खबरों पर। इंडस्ट्री में 10 साल पूरे कर चुकी एक्ट्रेस हुमा कुरैशी और सोनाक्षी सिन्हा की पहली मुद्दे वाली कॉमेडी फिल्म डबल एक्सएल जल्द रिलीज होने वाली है। इसे हेलमेट फेम सतराम रमानी ने डायरेक्ट किया है। बॉलीवुड से लेकर टीवी इंडस्ट्री तक सेलेब्स ने करवा चौथ के त्योहार को धूमधाम से मनाया। कई एक्ट्रेस ने तो इस व्रत को पूरे रीति रिवाजों के साथ अपने पति के लिए पहली बार भी रखा। कटरीना कैफ से लेकर मौनी राय तक इस लिस्ट में कई एक्ट्रेस शामिल हैं। शादी के बाद कटरीना कैफ की रिलीज होने वाली पहली फिल्म फोन बूथ होगी। कटरीना ने अपने करियर में पहली बार हॉरर कॉमेडी फिल्म में काम किया है। कटरीना इसमें ऐसे ऐसे भूत के रोल में है जो मरे हुए लोगों को मोक्ष प्रदान करती है। बिग बॉस 16 में एक्टर डायरेक्टर साजिद खान की एंट्री के साथ ही बॉलीवुड में फिर से मीटू के मुद्दे पर बहस शुरू हो गई है। 2018 में करीब 10 एक्ट्रेस, मॉडल और जर्नलिस्ट ने साजिद पर सेक्सुअल हैरेसमेंट के आरोप लगाए थे। फिल्म थैंक गॉड के मेकर्स ने हाल ही में सोशल मीडिया पर इसका स्पेशल ट्रेलर रिलीज किया। उन्होंने दिवाली ट्रेलर का नाम दिया। ट्रेलर में अजय देवगन चित्रगुप्त की भूमिका में दिखाई दे रहे हैं। एक्ट्रेस कटरीना कैफ ने हाल ही में शादी के बाद अपनी जिंदगी बदलने को लेकर बात की। पति विक्की कौशल को लेकर खुलकर बात की है। कहा, शूटिंग की वजह से उन्हें विक्की के साथ ज्यादा समय बिताने को नहीं मिल पाता है। भारतीय क्रिकेट टीम के क्रिकेटर युजवेंद्र चहल की पत्नी धनश्री वर्मा ने करवा चौथ पर एक प्यारा सा वीडियो अपने Instagram पर शेयर किया है। इस वीडियो में चहल अपनी पत्नी का व्रत वीडियो कॉल पर खुलवाते हुए दिखाई दिए। शिल्पा शेट्टी करवा चौथ के मौके पर अनिल कपूर के घर पहुंची और वहां सभी ने एक साथ मिलकर इस त्योहार को सेलिब्रेट किया। शिल्पा ने सोशल मीडिया पर एक सेलिब्रेशन की एक वीडियो शेयर की, जिसमें रवीना टंडन, नताशा दलाल, सुनीता कपूर, महीप कपूर जैसे कई एक्ट्रेस नजर आ रही हैं। सुपरस्टार अल्लू अर्जुन और Olympic champion gold medalist Neeraj Chopra का एक वीडियो सामने आया है, जिसमें दोनों पुष्पा का सिग्नेचर पोज देते हुए नजर आ रहे हैं। आमिर खान ने फिल्म लाल सिंह चड्ढा से सिनेमा घरों में चार साल बाद वापसी की। फिल्म का अभिनेता ने जमकर प्रमोशन भी किया, लेकिन बायकॉट में फंसकर यह फिल्म सिनेमा घरों में कमाल नहीं दिखा पाई।